चूना पत्थर, खड़िया एवं संगमरमर किसका विविध रूप है? तो सही उत्तर होगा सी ए सी ओ थ्री। जठर का पीएच मान लगभग कितना होता है? तो जठर का पीएच मान लगभग 1.2 होता है। लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को कहते हैं। लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को हम लोग किस नाम से जानते हैं? तो सही उत्तर है गैल्वेनीकरण। निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक है? निम्नलिखित में से कौन आयनिक यौगिक माना जाता है? तो आयनिक यौगिक माना जाता है के सी एल। बॉक्साइट, बॉक्साइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क है? तो सही उत्तर होगा बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। सक्रियता श्रेणी में सबसे क्रियाशील धातु है। सक्रियता श्रेणी में सबसे क्रियाशील धातु माना जाता है H G. Minus C H O अभिक्रियाशील मूलक को कहते हैं। अभिक्रियाशील मूलक को हम लोग किस नाम से जानते हैं? एल्डिहाइड। इथाइल एल्कोहल का अणुसूत्र है। आप गौर से देखें, इथाइल एल्कोहल का अणुसूत्र क्या होता है? C two H five O H. आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या है। आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या कितनी मानी जाती है? अठारह, सात, सोलह, दस। तो सही उत्तर होगा सात। मानव में डायलिसिस थैली है। मानव में डायलिसिस थैली को क्या माना जाता है? तो नेफ्रॉन को डायलिसिस थैली माना जाता है। निम्नलिखित में से कौन उभयलिंगी जंतु है? निम्नलिखित में से कौन उभयलिंगी जंतु है? तो उभयलिंगी जंतु केचुआ। कूटपाद किसमें पाया जाता है? कूटपाद किसमें पाया जाता है? तो ऑप्शंस हैं पारामेशियम, युग्लिना, अमीबा, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर होगा अमीबा। ऑक्सिन, ऑक्सिन है। ऑक्सिन एक हार्मोन, वसा, एंजाइम, कार्बोहाइड्रेट क्या है? तो ऑक्सिन एक हार्मोन है। मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर, अग्न्याशय, अंडाशय, एड्रिनल। तो मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी मानी जाती है? लीवर।
निम्नलिखित जीवों में किसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है? निम्नलिखित जीवों में किसमें अलैंगिक जनन मुकुलन के द्वारा होता है? तो मुकुलन के द्वारा लेशमानिया, ईस्ट, प्लाज्मोडियम, अमीबा। तो सही उत्तर होगा ईस्ट। कीट के पंख और चमगादड़ के पंख किस तरह के अंग हैं? कीटों के पंख और चमगादड़ के पंख किस तरह के अंग माने जाते हैं? तो सही उत्तर है समृद्ध अंग। विकासीय दृष्टिकोण से हमारी किससे अधिक समानता होती है? विकासीय दृष्टिकोण से चीन के विद्यार्थी से, चिंपैंजी से, मकड़ी से या जीवाणु से। तो विकासीय दृष्टि से हमारी सबसे अधिक समानता चिंपैंजी से होती है। प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा है? प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत कौन सा माना जाता है? तो कोयला, सूर्य, पानी, लकड़ी। तो ऊर्जा का मुख्य स्रोत सूर्य। हरे पौधे कहलाते हैं। हरे पौधे क्या कहलाते हैं? उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता, आहार श्रृंखला। तो हरे पौधे उत्पादक कहलाते हैं। निम्नांकित में से कौन जैव अनिम्नीकरण पदार्थ है? डीडीटी, कागज, बाहित मल, इनमें से कोई नहीं। तो जैव अनिम्नीकरण पदार्थ डीडीटी। निम्न में से कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? प्राकृतिक संसाधन इनमें से कौन नहीं है? वायु, मृदा, जल और जीवधारी। तो सही उत्तर होगा जीवधारी। यूरो टू का संबंध है। यूरो टू का संबंध है वायु प्रदूषण से, जल प्रदूषण से, मृदा प्रदूषण से, इनमें से कोई नहीं। तो यूरो टू का संबंध है वायु प्रदूषण से। एल्यूमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? मोटी ऑक्साइड की परत परत बनाने की प्रक्रिया जस्तीकरण, एनोडीकरण, समृद्धिकरण क्या कहलाती है? तो सही उत्तर होगा एनोडीकरण। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है? विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किस नाम से जाना जाता है? वाट, वाट घंटा, यूनिट या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है यूनिट। सामान्य नेत्र के लिए दूरबिंदु है। सामान्य नेत्र के लिए दूरबिंदु है। सामान्य नेत्र के लिए दूरबिंदु 25 मीटर, 25 सेंटीमीटर, 25 मिलीमीटर, अनंत। तो समान नेत्र के लिए दूरबिंदु मानी जाती है 25 मिलीमीटर।
सॉरी, सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु अनंत मानी जाती है। हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध होते हैं? हाइड्रोजन के दो परमाणुओं के बीच कितने आबंध माने जाते हैं? एक आबंध, दुई आबंध, त्रि आबंध, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है एक आबंध। निम्न में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? ए घास, गेहूं तथा आम, बी घास, बकरी तथा मानव, सी बकरी, घास तथा हाथी, डी घास, मछली तथा बकरी। तो सही उत्तर होगा घास, गेहूं तथा आम। कौन अंतःस्रावी और बाह्य ग्रंथि जैसा कार्य नहीं करता? कौन अंतःस्रावी और बाह्य ग्रंथि जैसा कार्य नहीं करता है? तो ऑप्शन से आपके पास अग्न्याशय, पीयूष ग्रंथि, अंडाशय, वृषण। तो सही उत्तर होगा अंडाशय। कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? C H four, C two H six, C two H four, C three H eight. तो सही उत्तर है सी टू एच फोर। किस दर्पण का उपयोग सामान्यतः वाहनों का पश्च दृश्य प्रदर्शन के रूप में किया जाता है? अर्थात पीछे के दृश्य को देखने के लिए वाहन में किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है उत्तल दर्पण। आप मित्रों बने रहेंगे अपूर्व एम ग्यारह में। आपको इसके दूसरे सेट भी बहुत ही जल्दी उपलब्ध होंगे। आप सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक और शेयर कर लें ताकि आपके अन्य मित्र भी इसका लाभ उठा सकें। तब तक के लिए धन्यवाद।